वेलकम टो माई चैनल कॉलेज स्पाई आज हम बात करेंगे डेली उनिवर्सिटी के एक्जाम के लाज़ डेट के बारे में आप देख सकते हो यह जो नोटिफिकेशन है तीन नवंबर की है यानि की तीन नवंबर दोहज़र तईस अफिशल नोटिफिकेशन है डियो की तो गाईज यह वीडियो स्पेशली इस्टूडेंट्स के लिए 2023 के इस्टूडेंट्स के लिए जो भी अभी अभी एडमिसन डियें हम बात करेंगे कि जो एक्जाम की लाज़ डेट थी उसको एक्स्टेंड करी गी है तो गाईज कब तक एक्स्टेंड करी गई है कितने एक्स्टेंड करी गई है वह हम आज की इस वीडियो में कवर करेंगे तो गाईज सबसे पहले देखो इस नोटिफिकेशन में है क्या अटेंशन फिलिंग अप एक्जामिनेशन फॉर्म तो गाईज इस वीडियो में सबसे पहले तो यह जो वीडियो है वो है एक्जामिनेशन फॉर्म के उपर और इस नोटिफिकेशन में बताए गया है कि यह जो एक्जामिनेशन फॉर्म है वो रेगलर और एक्स्टेंड के लिए और गाइज इस नोटिफिकेशन में यह बोला गया है कि अल अंटरग्रेड़र्ट प्रोग्राम यानि कि इतने भी अंडर ग्रेडर्वर्ड्ड प्रग्राम है जैसे कि बीड विक्क्त। both एक कुछ प्रोग्राम के चैसे कि हिश्ट्री प्लस पाल साइंड संस्कीत प्लस फिजिकल एजुकेशन और भी सब को एक्जामिनेशन फॉर्म फिलप करना है तो गाइस बात करते हैं एक्जाम की लाज़ डीट के इस्टेंशन के बारे में एक्जाम के लाज़ डीट के अब तक एस्टेंड करी गई है गाइस देख सकते हो कि 13 तारिक 11 वामना कैसे है गाइस मैं अपनी अगर बात करों तो मैंने इस फॉर्म को बहुत पहले फिलप कर दिया है और मुझे काइस पता है कि इस फॉर्म को कैसे फिलप करना तोगज मैं बताता हूं आप लोगों सबसे पहले तो आप लोगों को इस वेबसाइट पर जाना है slc.uod.ac.in इस website पर जाने के बाद आप लोग को क्या करना है सबसे पहला अपना basic जो डिटेल है like select program जो कि यहां पर आप लोग को लिखा हूँ मिल जागा इस नोटिफिकेशन में इस bulletin में due के सबसे पहला आप लोग क्या करना है basic details भरना अपना program set करना या तो जैसे कि आपका हिंदी owners है English owners है political owners है या फिर आप लोग के पास BSC है B.com, B.com program, B.com owners और दूसरी चीज़ क्या होती है जो B.com, oh sorry B.A. program वान इस्ट्रेंट्स होते हैं उनकी combination आपना select कर ले न साइन्स प्लस संस्कीत प्लस फिजिकल इजिकेसन जो भी है आपका एनिवेज उसके बाद आप लोग को enrollment number भरना है वहाँ पर जाकर सबसे पहले तो आपको इस portal पर जाकर या इस website पर जाकर सबसे पहले तो new registration करना है जैसे ही जाओगा आपको अपना select program करना है दूसरा इस टैब आप लोग को आप enrollment number भरना है तो guys enrollment number कहा मिलेगा सबसे पहले तो यह बात कर लेते हैं यह हम लोग को CCS portal में मिलेगा जहापर हमारा admission का सारा process हुआ है वहाँ पर यह so कर देगा महां से इसको copy करके आप आ जाना इस website पर और इसको जैसे भरो गया और उसके बाद आपको capture भरना है capture भरने के बाद इसको submit कर देना है जैसे submit कर लोगे और उसके बाद जैसे submit करो गया आप लोग कही यह बन जाएगा